ये देखिए, मैंने यहाँ पर 26 फंदे लिए हैं 24 फंदे 12 के मल्टीपल से लिए हैं, दो बार बारह बारह फंदे लिए हैं तो 24 फंदे हो गए, दो फंदे एस स्टिच के लिए तो 26 फंदे बेस देने के लिए दो उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाल ली है। तो आपने जब भी अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस डिज़ाइन को डालना है तो आप बारह बारह के मल्टीपल से फंदे लेंगे, प्लस दो फंदे एक्स्ट्रा रखेंगे तो आपका ये डिज़ाइन अच्छे से सेट हो जाएगा। तो चलिए बनाते हैं पहली रो सीधी साइड, सारे फंदे सीधे सीधे बुनेंगे पहली रो में। स्टिच भी सीधा ही बुनेंगे। पहली रो कंप्लीट हो गई है। अब देखिए दूसरी रो है और रॉन्ग साइड है। एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, छः फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच छः, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने तीन फंदे उल्टे बुने, छह फंदे सीधे, तीन फंदे उल्टे। ये बारह फंदों का पैटर्न है। दो चार छः आठ दस बारह। फिर से पैटर्न को रिपीट करेंगे। तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, छः फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच छः, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन। यहाँ से यहाँ तक हमारे दो पैटर्न कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में स्टिच उल्टा बुनेंगे। अब देखिए तीसरी रो सीधी साइड, फिर से सारे फंदे सीधे सीधे बुनेंगे।
तीसरी रो कंप्लीट हो गई है। चौथी रो रॉन्ग साइड सेम दूसरी रो की तरह ही बुनेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन। ये देखिए यहाँ पर मैंने तीन फंदे उल्टे बुने, छः फंदे सीधे, तीन फंदे उल्टे। फिर से पैटर्न को रिपीट करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, ए स्टिच उल्टा। पांचवी रो है सीधी साइड, ए स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, दो फंदे स्लिप करेंगे, एक, दो, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने पांच फंदे सीधे बुने, दो फंदे स्लिप किए, पांच फंदे सीधे। फिर से पैटर्न को रिपीट करेंगे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, दो फंदे स्लिप करेंगे, एक, दो, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ऐसे सीधा बुनेंगे। पांचवी रो कंप्लीट हो गई है। छठी रो रॉन्ग साइड सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे। सातवीं रो है सीधी साइड है, एस स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। एक फंदे के तीन फंदे दो बार बुनेंगे, एक बार सीधा बुनेंगे, लूज ही रखेंगे थोड़ा सा, वन, चाई डालेंगे टू, सीधा बुनेंगे थ्री, फिर से एक फंदे के तीन फंदे, वन, चाई डालेंगे टू, सीधा बुनेंगे थ्री, पाँच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये देखिए हमारे एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने पांच फंदे सीधे बुने, एक फंदे के तीन फंदे दो बार बुने, पांच फंदे सीधे। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। एक फंदे के तीन फंदे बुनेंगे दो बार, एक बार सीधा बुनेंगे, वन, चाई डालेंगे टू, सीधा बुनेंगे थ्री। फिर से एक फंदे के तीन फंदे, एक बार सीधा बुनेंगे, वन, चाई डालेंगे टू, सीधा बुनेंगे थ्री, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। यहाँ से यहाँ तक हमारे दो पैटर्न कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में एस्टिच सीधा बुन लेंगे। सातवीं रो कंप्लीट हो गई है। आठवीं रो है रॉन्ग साइड, एस्टिच स्लिप करेंगे, पांच फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। धागा आगे ही रखेंगे, तीन फंदे दो बार स्लिप करेंगे, एक, दो, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने पांच फंदे उल्टे बुने, तीन फंदे दो बार स्लिप किए, पांच फंदे उल्टे। फिर से पैटर्न को रिपीट करेंगे तो देखिए पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। धागा आगे रखेंगे, तीन फंदे दो बार स्लिप करेंगे, एक, दो, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। स्टिच उल्टा बुनेंगे। नौवीं रो है, सीधी साइड है, स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, पांच फंदे लेफ्ट टू राइट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, आगे की साइड से तीन फंदे आगे लेकर जाएंगे और पीछे की साइड से दो फंदे पीछे लेकर जाएंगे। अब आगे की साइड से तीन फंदों का एक फंदा बुनेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, पांच फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, पीछे की साइड से दो फंदे आगे लाएंगे, आगे वाले तीन फंदे पीछे लेकर जाएंगे और दो फंदे सीधे, एक, दो, बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा बुनेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने तीन फंदे सीधे बुने, पांच फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट किए, तीन फंदों का एक फंदा बुना, दो फंदे सीधे, पांच फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट किए, दो फंदे सीधे, तीन फंदों का एक फंदा, तीन फंदे सीधे बुने। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, तीन फंदे आगे लाएंगे और दो फंदे पीछे लेकर जाएंगे। अब आगे की साइड से तीन फंदों का एक फंदा बुनेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, पांच फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, पीछे की साइड से दो फंदे आगे लाएंगे, आगे वाले तीन फंदे पीछे लेकर जाएंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा बुनेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, ऐसे सीधा बुन लेंगे। तो देखिए हमारी सात नौवीं रो कंप्लीट हो गई है। दसवीं रो रॉन्ग साइड सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे। तो देखिए दसवीं रो कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से इस तरह से दिखता है। तो ऐसे ही बार-बार हम इसकी वन टू टेन रो रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ कार्डिगन में, लेडीज जैकेट में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के स्वेटर में अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और हमें बताइए कि आपको हमारे पैटर्न्स कैसे लगते हैं। अगर आपको हमारे पैटर्न्स पसंद आते हैं तो हमारे चैनल को लाइक करना, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो फिर से हाजिर होते हैं ऐसे ही और नए-नए पैटर्न लेकर। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड।